एक सो तीस करोड भारत वासियों के कल्यान एवं सम्रुद्धी के लिए नवरात्री के इस पावन परवपर नौ दिनों तक केवल जल ग्रहन करते हुए अनुष्ठान तप और व्रत कर रहे हैं। आपने सवने नवरात्री ना पावन परवने अनेक अनेक शुब कामनाओ। श्रिमान स्री आर पाटिल जी अन्य सभी मंत्री गर्ण, सांसद गर्ण, विधायक गर्ण, मेरे किसान साथियों। गुजरात के सभी भाईयों और बहनों। और देश के बड़े और आधोनिक काडियाक हस्पिटल गुजरात को मिल रहे हैं। ये तीनों एक प्रकार से गुजरात की शक्ती, भक्ती और स्वास्थ के प्रतीख है। इन सभी के लिए गुजरात के लोगों की बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं। बाईयों और बहनों, गुजरात हमेशा से और साधरन सामर्थ वाले लोगों की भूमी रही है। पुज्य बापू और सरदार पटेल से लेकर गुजरात के अनेक सपुतों ने देश को सामाजिक और आर्थिक नेत्रुत्व दिया है। मुझे खुशी है कि किसान सुर्योदय योजना के माद्यम से गुजरात फिर एक नई पहल के साथ सामने आया है। सुजलाम, सुफलाम और सवनी योजना के बाद अब सुर्योदय योजना गुजरात के किसानों के लिए मिल का पत्थर साबित होगी। किसान सुर्योदय योजना में सरवोच्य प्राथ्मिक्ता गुजरात के किसानों की आवशक्ता को दी गई है। बिजली के एक शेत्रे में बर्षों से गुजरात में जो काम हो रहे थे वो इस योजना का बहुत बड़ा आधार बने हैं एक समय था जब गुजरात में बिजली की बहुत किल्लत रहती थी 24 गंटे बिजली देना बहुत बड़ी चुनोती थी बच्चों की पढ़ाई हो, किसानों के लिए सिंचाई हो, उद्योकों के लिए कमाई हो यह सब कुछ इस एक कारण से बहुत प्रभावित होता था ऐसे में बिजली के उत्वादन से लेकर, ट्रांस्मिशन तक हर प्रकार की कैपिसिटी तैयार करने के लिए मिशन मोड पर काम किया गया गुजरात देश का पहला राज्य था, जिसने सौर उर्जा के लिए एक दसक पहले ही व्यापक नीती बनाई थी जब साल 2010 में पाटन में सोलार पावर प्लांट का उद्गाटन हुआ था तब किसी ने कल्पना भी नहीं कि थी कि एक दिन भारत दुनिया को वन सन, वन वर्ड, वन ग्रीड उसका रास्ता दिखाएगा आज तो भारत, सोलर, पावर के उत्पादन और उप्योग दोनों के मामले में दुनिया के अग्रणी देशों में हैं बिते छे सालों में देश सौर उर्जा के उत्पादन के मामले में दुनिया में पांचवे नंबर पर पहुँच चुका है और तेजी से आगे बढ़ रहा है भाई और भेनों जो गाउं से नहीं जुड़े हैं खेती से नहीं जुड़े हैं उन में से बहुत कम को ही पता होगा कि किसानों को सिंचाई के लिए जादा तर रात में ही बिजली मिलती है ऐसे में खेत में सिंचाई के समय किसानों को रात भर जागना पड़ता है जुनागट और गीर सोमनाज जैसे इलाकों में जहां से किसान सुर्योदय योजना शुरू हो रही हैं वहां तो वाइड लाइफ जंगली जानवरों का भी भहुत ज़्यादा खत्रा रहता है इसलिए किसान सर्वोदय योजना न सिर्फ राज्य के किसानों को सुरक्षा देगी बल्कि उनके जीवन में नया सवेरा भी लाएगी किसानों को रात के बजाए जब सुबह सुर्योदय से लेकर के रात नौ बज़े के दोरान त्री फेज बिजली मिलेगी तो यह नया सवेरा ही तो है मैं गुजराज सरकार को इस बात के लिए भी बढ़ाई दूँगा कि बाकी व्यवस्ताओं को प्रभावित किये बीना ट्रांस्मिशन की बिलकुल नई केप्रिसिटी तैयार करके यह काम किया जा रहा है इस योजना के तहट अगले दो तिन वर्षों में लगभग साड़े तीन हजार सरकीट किलोमिटर नई ट्रांस्मिशन लाइनों को बिछाने का काम किया जाएगा मुझे बताया गया है कि आने वाले कुछ दिनों तक हजार से जादा गाउं में ये योजना लागु भी हो जाएगी इन में भी जादा गाउं आदिवासी बाहुल्य इलाकों में है जब इस योजना का पूरे गुजरात में विस्तार हो जाएगा तो ये लाखों किसानों के जीवन को उनकी रोजमरा की जिन्दगी को पूरी तरह बदल देगी साथियों किसान की आए दो गुनी करने के लिए लागत कम करने के लिए उनकी परेशानी कम करने के लिए बदलते समय के साथ हमें अपने प्रयास बढ़ाने ही रहूंगे किसानों को कहीं पर भी अपनी उपज बेचने की आजादी देना हो या फिर हजारों किसान उत्पादक संगों का निर्मान सिंचाई की अटकी हुई परियोजनाओं को पूरा करने का काम हो या फिर फसल बिमा योजना में सुधार यूरिया की सत प्रतिशत नीम कोटिंग हो या फिर देश भर के करोड़ों किसानों को सॉयल हेल्थ कार इसका लक्ष यही है कि देश का एग्रिकल्चर सेक्टर मजबूत हो किसान को खेती करने में मुश्किल न हो इसके लिए निरंतर नहीं नहीं पहल की जा रही है देश में आज अन्न दाता को उर्जा दाता भी बनाने के लिए काम किया जा रहा है कुसूम योजना के तहट किसानों किसान उत्पादक संग एपियोस कोपरेटिवस पंचायतों ऐसे हर संस्तानों को बंजर जमिन पर छोटे छोटे सोलर प्रांट लगाने में सहायता दी जा रही है देश भर के लाखों किसानों के सोलर पंपों को भी ग्रीड से जोड़ा जा रहा है इससे जो बिजनी खेतों में पैदा होगी उसको किसान जरूरत के हिसाब से अपनी सिंचाय के लिए उप्योग कर पाएंगे और अतिरिक्त बिजनी को बेज भी पाएंगे देश भर में करीब साड़े सत्तर लाख किसान परिवारों को सोलर पंप लगाने में मदद की जा रही है इससे किसानों को सिंचाय की सहुलियत भी मिलेगी और उन्हें अतिरिक्त आए भी हो जाएगी साथियों गुजरात ने तो बिजनी के साथ साथ सींचाय और पीने के पानी के ख्षेत्र में भी शांदार काम किया है इस कारकम में जुड़े हम सभी जानते हैं कि गुजरात में पानी की क्या स्थिती थी बजेट का बहुत बड़ा खर्चा सालों तक पानी के पीछे ही खर्चना पड़ा है ये बहुत लोगों को अंदाज नहीं होगा कि गुजरात पर पानी के पीछे आर्थीक बोज बहुत बड़ा रहता था बीते दो संदस्रकों के प्रयासों से आज गुजरात के उन जीलों उन गाउं तक भी पानी पहुँच गया है जहां कोई पहले सोज भी नहीं सकता था आज जब हम सरदार सरवर को देखते हैं नर्दाजी के जल को गुजरात के सुखागा सेक्तरों तक पहुँचा रही नहरों के नेटवर्क को देखते हैं, वाटर गीड्स को देखते हैं, तो गुजरात के लोगों के प्रयासव पर गर्व होता है। जल पहुचेगा है। ऐसे में जब आज गुजरात में किसान सर्वोदय योजना शुरू हो रही हैं, तो सभी को अपना एक प्राण, एक मंत्र फिर दोहराना है। यह मंत्र है पर ड्रॉप मौर क्रॉप का। जब किसानों को दिन में बिजली मिलेगी, तो हमें जादा से जादा पानी बचाने पर भी उतना ही चोड़ देना है। वरना ऐसा नहों हो कि चलो भे बिजली आईए, पानी बहरा है, हम आराम से बैटे हैं, फिर तो गुजरात बरबाद हो जाएगा, पानी खतम हो जाएगा, जिन्दगी मुश्किल हो जाएगी। दिन में बिजली मिलने की वज़े से किसानों के लिए भी माइक्रो इरिकेशन की ववस्ताय करना आसान होगा। गुजरात ने माइक्रो इरिकेशन के ख्षेत्र में काफी प्रगति की हैं, टपक सींचाय हो या स्प्रिंकलर हो, किसान सर्वोदय योजना से इसके और विस्तार में मदद मिलेगी। भाईयो और भेनों, गुजरात में आज सर्वोदय के साथ ही आरोग्यदय भी हो रहा है। ये आरोग्यदय अपने आप में एक नया नजराना है। आज भारत के सबसे बड़े कार्डियार्ट अस्पताल के रूप में यूएन मेता इंस्टिटूटर अप कार्डियोलोजी एंड रिसर्च सेंटर का लोकारपड किया गया है। ये देश के उन चुनिंद अस्पतालों में से हैं जिसमें वोल्ल क्लास इंस्पा स्रक्चर भी हैं और उतनी ही आधुनिक हेल्स फैसिलिटी भी हैं। के लिए बहुत बड़ी सुविदा है। भाई और भेनों बीते दो दस्वकों में गुजरात ने आरोग्य के एक शेत्र में भी अभुत्पूर्व काम किया है। चाहे वो आधुनिक अस्पतालों का नेटवर्ग हो, मेडिकल कॉलेज हो या हेल्स सेंटर्स हो, गाउं गाउं को बहतर स्वास्त सुविदाओं से जोडने का बहुत बड़ा काम किया गया है। बीते छे सालों में देश में स्वास्त सेवा से जुड़ी योजनाएं शुरू हुई है। उनका भी लाप गुजरात को मिल रहा है। आईश्यमान भारत योजना के तहट गुजरात के 21 लाख लोगों को मुप्त इलाज मिला है। सस्ती दवाईयां देने वाले सवा 500 से जादा जनवसदी केंद्र गुजरात में खुल चुके हैं। इस में से लगबग 100 करोर रुप्य की बचत गुजरात के सामान्य मरीजों को हुई है। भाईयों और भेनों आज गुजरात को जो तीसरा उपहार मिला है उचसे आस्ता और परेटन दोनों ही आपस में जुडे हुए हैं। गिर्नार परवत पर मा अम्बे भी विराज्ती हैं। गुरतनाक शिखर भी हैं। गुरु दतात्रे का शिखर भी हैं। और जैन मंदीर भी है। यहां के हजारों सीधियां चड़कर जो सिखर पर पहुंचता है वो अदबूत, शक्ति और शांति का अनुभव करता है। अब यहां विश्वस्तरिय रोप्वे बनने से सबको सुविधा मिलेगी। सबको दर्शनों का आउसर मिलेगा। अभी तक मंदीर तक जाने में जो 5-5-7-7 गंटों का समय जगता था, वो दुरी अब रोप्वे से 7-8 मिनिट में ही तै हो जाएगी। रोप्वे की सबारी, एडवेंचर को भी बढ़ाएगी, उत्सुकता भी बढ़ाएगी। इस नई सुवीधा के बाद यहाँ जादा से जादा सरद्धालू आएगे, जादा परियटक आएगे। साथियों, आज जिस रोप्वे की शुरुवात हुई है, वो गुजरात का चौथा रोप्वे हैं। बनास काठा में, मां अम्बा के दर्शन के लिए, पावा घड में, सत्पुडा में, तीन और रोप्वे पहले से काम कर रहे हैं। अगर गिनार रोप्वे में रोडे न अटकाय होते, तो यह इतने वर्षों तक अटका नहीं होता। लोगों को, टुरिस्टों को इसका अलाब बहुत पहले ही मिलने लग गया होता। एक राष्टर के रूप में, हमें भी सोचना होगा, कि जब लोगों को इतनी बड़ी सुविधा पहुचाने वाली व्यवस्ताओं का निर्मान, इतने लंबे समय तक अटका रहेगा, तो लोगों का कितना नुक्षान होता है, देश का कितना नुक्षान होता है। अब जब ये गिरनार रौपे शुरू हो रहा है, तो मुझे खुशी है कि हाँ लोगों को तो सुविधा मिलेगी ही, स्थानिये युवाओं को रोजकार के भी अधिक आउसर मिलेगी। साथियो, दुनिया के बड़े बड़े टूरिस्ट डेस्टिनेशन, आस्था से जुड़े केंद्र इस बात को स्विकार कर चलते हैं कि हमारे यहाँ जादा लोग तब ही आएंगे जब हम टूरिस्टों को आधिनुक सुविधाय देंगे। आज जब टूरिस्ट जहां अभी कहीं जाता है, अपने परिवार के साथ जाता है, उसे इज अफ लिविंग भी चाहिए होती है, इज अफ ट्राविलिंग भी चाहिए। गुजरात में अनेकों जगह हैं जिन में भारत ही नहीं दुनिया का बड़ा टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनने की छमताएं पड़ी हैं, अपार संभावनाएं पड़ी हैं। अगर माता के ही मंदिरों की बात करें, तो भक्तों के लिए गुजरात में पूरा सर्किट हैं। मैं सब माताओं के स्थानों का उल्लेख नहीं कर रहा हूं। और गुजरात के सभी कोने में इस शक्ति रुपेन माताएं गुजरात को निरंतर आशिरवाद देती हैं। पावागर तो है ही हैं, चोटिला चामुंडा माताजी हैं, उम्या माताजी हैं, कच्वे मातानों मड़, इतने ही याने अनगिनत हम अनुभव कर सकते हैं कि गुजरात में एक प्रकार के शक्ति का वास है। कई प्रसिद्ध मंदीर हैं। आस्था के स्थलों के अलावा भी गुजरात में अनेक जगे हैं, जिनकी ख्षमता यदभूत है। अभी आपने भी देखा हैं कि द्वारका के पास शिवराजपुर समुद्री बीश को अंतर राष्टे पहचान मिली हैं। ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला हैं। जब ये कोरोना शुरू हुआ, उससे पहले ही करीब करीब 45 लाग से जादा लोग Statue of Unity को देखने जा चुके थे। इतने कम समय में 45 लाग लोग बहुत बड़ी बात होती है। अब Statue of Unity को फिर से खोला गया है, तो ये संख्या फिर तेजी से बढ़ रही है। इसी तरह छोटा सा उदान देता हूं मैं। अमदाबाद में कांकरिया जील। कांकरिया तालाब तक पहुंचने वालों के संख्या एक जमाना था, वहां से कोई गुजरता नहीं था। दूस्ता रास्ता लेता था। उसका थोड़ा सा रिनोवेशन किया, थोड़ा टूरिस्ट को ध्यानवे रक्तर के व्यवस्ताएं खड़ी की। और रास्तिती क्या है, वहां पर पहुंचने वालों के संख्या अपसालाना पचरतर लाख तक पहुंच रही है। अकेले अमदाबाद सहर के मध्य में 75 लाख मध्यमबर्ग, निम्न मध्यमबर्ग के परिवारों के लिए ये जगा बहुत आकरशन का कारण बन चुकी है। और अनेक लोगों की रोजी रोटी का कारण भी बनी है। ये सारे परिवर्तन, टुरिस्टों की बढ़ती हुई संख्या, स्थानिये लोगों की आए बढ़ाने भी बहुत मदद करती है। और टुरिजा में एक ऐसा क्षेत्र हैं, जहां कम से कम पूझी लगती हैं, और जादा से जादा लोगों को रोजगार मिलता है। हमारे जो गुजराती साथी और मैं चाहूँगा विश्व भर में फैले हुए गुजराती बंदु भगिनी को मैं आज आगरत से कहना जादा हूँ। गुजरात के ब्रेंड एमेसेडर बनकर आज पूरी दुनिया में गुजरात के लोग छाये हुए है। जब गुजरात अपने यहां नए नए आकरशन का केंद्र बना रहा है, बविश्व भी बनाने वाला है, तो दुनिया भर में फैले हुए हमारे गुज्जु बंदों से मैं कहूँगा, वो हमारे सभी साथी उनकी बातों को पूरी दुनिया में अपने आपी लेकर के चले आएं, दुनिया को आकरशित करें, गुजरात के टूरिस्ट डेस्टिनेशन से परिचित कराएं, हमें इसी को लेकर आगे चलना है, आगे बढ़ना है, एक बार फिर सभी गुजरात के मेरे भाईयों भेनों को इन आधुनिक सुविधाओं के लिए मैं बहुत बहुत बधा देता हूं, मां अम्बे के आशिर्वात से गुजरात विकास की नई उचाईयों पर पहुंचे, मेरी यही प्रार्थना है, गुजरात स्फस्थ रहें, गुजरात ससक्त बनें, अन्य मारे गुजरात ना भाईयों बहनों ने एक दिल्ली बात करवी छे, अन्य मने खात्री छे, कि मारी आवात ने आप जरूर सत्कार सो, अन्य मने साथ आप सो, कोरोना वाइरस छे, त्या सुधी, सावचे रहमूं खुबज जरूरी छे, बे गजनी दूरी, खुबज जरूरी, माक्स पहरवो पाण, एक दम जरूरी, साबूती नियमिद हाथ धोता रहो, जा सुधी दवा नहीं, त्या सुधी डिलाश नहीं, इनी सुभकामनाओं के साथ आपका आभार बहुत बहुत धन्यवाद.